दोस्तों आज मैं आपके लिए क्लास 7th की इंग्लिश का पहला चेप्टर तब टाइनी टीचर लेकर आई हूँ इसको मैं आपको हिंदी में एक्स्प्लेइन करूंगी तो प्लीज आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखियेगा टाइनी टीचर में चीटियो की जीवन शैली के बारे में बताया गया है यहोद दुनिया के सबसे चोटे जीवो मैंसे एक है और साथी साथ यह बहुत महनती और बहुती बुद्धिमान होते है एक चीटि के जीवन की यह कहानी लगभग सभी को असत्य लगती है लेकिन लोगों ने चीटियो को समझदार भी माना है और साथी साथ उसे अपने पालतू जानवर के रूप में भी रखा है और उसके जीवन शैली को बहुत करीब से देखा है चीटियों के पास एक फिलर या एल्टीना होता है जिससे चीटियां आपस में एक दूसरे से बाक्चित कर सकते हैं और अपनी सूचनाओं का वे आपस में आदान प्रदान करती हैं ताकि वे इस तरह से एक दूसरे से संपर्क में बने रहे हैं चीटियां हमेशा एक लाइन मला कर चलना पसंद करती हैं इस तरह से वो फिलर के दूसरे से संपर्क में बनी रहती हैं चीटियां कई प्रकार की होती हैं उनमें से लाल और काली चीटि सबसे ज़्यादा मुख्य हैं जिसे हम बच्पन से ही देखते आ रहे हैं हर चीटि के छोटे छोटे कमरे होते हैं और साती सात वहाँ पर रास्ते भी बने होते हैं इनमें से कुछ कमरे ऐसे होते हैं जिन मैं रानी चीटियां अपने अंडे देती हैं और चोटी चीटियां है वो अलग कमरे में रहती है जिसे नरसरी या ग्रब कहा जाता हैं काम करने वाली चीटियों के अपने अलग से कमरे होते हैं और ये चीटिया अपना ज्यादा तर समय सिर्फ भोजन के तलाश में ही बिता देते हैं इनी कमरों में से कुछ कमरे ऐसे हैं जहां चीटिया अपना भोजन संग्रह करके रखती हैं जो भंडार घ्रह के रुप में भी काम करती हैं सेनानी चीटियों का अपना अलग से एक बैराक होता है तथा वे अपने बैराक से बाहर भोजन की तलाश में नहीं जाते हैं और कोई भी अन्य चीटिया सेनानी चीटियों के घर में रहने की कोशिश नहीं करते इस प्रकार हम देख सकते हैं कि चीटिया अपना जीवन बहुती सांती पूर्वक व्यतीत करती हैं हर एक चीटिया आपना काम बहुती समझतारी और भादुरी के साथ करती हैं और वे अपने समू की अन्य चीटियों के साथ किसी भी प्रकार की लड़ाई नहीं करती हैं रानी चीटी अपनी कलोनी की सभी चीटियों की मा होती है और वो लगभग 15 वर्षतक ही जीती है रानी चीटी के दो पंक होते हैं जिसे वेडिंग फ्लाइट के बाद कार्ड दिया जाता है रानी चीटी वेडिंग फ्लाइट सिर्फ गर्मियों में ही कर सकती है इसके बाद रानी चीटी अपना घोसला छोड़ कर किसी मेल चीटी की तलाश में बाहा निकल जाती है वापस लोटने के बाद रानी चीटी अपने पंखों से आजाद हो जाती है और अंडे देनी के अलावा उसके पास कोई भी काम नहीं होता है इन अंडो मैंसे चीटियों के बच्चे निकलती हैं सेनानी चीटिया इनकी रक्षा करती है और काम करने वाली चीटिया इनको खाना खिलाती है साफ करती है इने कसरत करवाती है और हवा धूब खिलाने के लिए बाहर भी लेकर जाती है लगभक 2-3 हवदों बाद ग्रब कुकून बन जाते है कुकून का समय 3 हवदों का होता है और इसके बाद इन कुकून में से चीटियां बहा निकल आती है बाहर निकनने के बाद चीटियों की अलग से कुछ ट्रेनिंग करवाई जाती है और कुछ ही हपतों में वे अपने काम करने के लिए तयार हो जाती है चीटियों के घर में उनके साथ कुछ अन्य तरह के जीव भी रहते हैं जैसे की बीटल्स जो कि एक प्रकार का कीड़ा होता है लेजर ब्रीट्स ये तूसरी प्रकार की चीटियां होती है और इनके साथ ही ग्रीन फ्लाई भी रहते हैं इनी चीटियों में से कुछ चीटियां ऐसी होती हैं जो अपनी मन पसंद की गंद छोड़ती हैं और कुछ चीटियां ऐसी होती हैं जो मीठे रस देते हैं जैसे की ग्रीन फ्लाई और कुछ जानवर हमारे कुट्टे और बिल्यों की तरह ही पालतू होते हैं क्रीन फ्लाई चीटियों की गाय होती है जिस प्रकार गाय हमें दूद देती है उसी प्रकार चीटियां क्रीन फ्लाई को ट्रेनिंग देती है ताकि वो उसे मीठा रस दे सके तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि मनुश्य के लिए चीटियां एक प्रकार से टाइनी टीचर का काम कर रही है क्योंकि हमें चीटियों से बहुत क्युछ सीखने को मिला कि किस तरह से चीटियां अपना काम बहुत समझदारी और भादूरी के साथ करती है तो हमें भी चीटियों की तरह ही अपने जीवन शले को बनाए रखना चाहिए मैं चीटियों से बहुत से चीज़े सीखने को मिलती है कि हमें अपने लक्ष को पाने के लिए किस तरह से कड़ी मेहनत करनी चाहिए साथ ही साथ किस तरह से अपने कर्दव्यों का पालन करना चाहिए और अपने काम को अनुशाशन में रहकर करना चाहिए साथ ही साथ हमें चीटियों से ये सीख भी लेनी चाहिए कि हमें समू में मिल जुलकर रहना चाहिए तो दोस्तों यहीं पर ये कहानी समाप्त होती है मैं आशा करती हूँ कि आपको ये कहानी अच्छे से समझ में आ गई होगी तो दोस्तों इसी तरह से मेरे चैनले के साथ जुड़े रही है मैं बहुत ही जल्द क्लास 7 के इंगलिश के चैप्टर्स को एक्स्प्लेन करूंगी धन्यवाद